नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel free education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम इस साल के करंट अफेयर्स के मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट 30 क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। और देखो दोस्तों, जितने भी क्वेश्चन हमने इस वीडियो लेक्चर में ऐड किए हैं सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं। और दोस्तों सभी क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला हमारा क्वेश्चन है, कलिंग रत्न सम्मान 2021 से किसे सम्मानित किया गया? तो देखिए दोस्तों, कलिंग रत्न सम्मान 2021 से सम्मानित किया गया है विश्वभूषण हरिचंदन को। वी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों, विश्वभूषण हरिचंदन ये कौन है? तो ये आंध्र प्रदेश के वर्तमान में राज्यपाल हैं, ठीक है। और इनको साहित्य के क्षेत्र में अपने उत्कृष्ट योगदान के लिए कलिंग रत्न सम्मान 2021 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं दोस्तों, असम राइफल्स के नए महानिदेशक कौन बने हैं? दोस्तों असम राइफल्स के जो न्यू डीजी हैं वो बन गए हैं प्रदीप चंद्रन नायर। वी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों असम राइफल्स ये कब स्टेबल किया गया था? तो ये 1835 में स्टेबल किया गया था। इसका जो हेडक्वार्टर है ये शिलोंग के अंदर स्थित है। और दोस्तों असम राइफल्स आपको याद रखना है कि ये भारत की सबसे पुरानी पैरामिलिट्री फोर्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में स्थित भारतीय उच्चायोग के इंदिरा गांधी सांस्कृतिक केंद्र ने संस्कृत सिखाने वाले ऐप लिटिल गुरु का शुभारंभ किया है? तो देखो दोस्तों, बांग्लादेश में स्थित, कहां पर? बांग्लादेश में स्थित भारतीय उच्चायोग के इंदिरा गांधी सांस्कृतिक केंद्र ने संस्कृत सिखाने वाले ऐप लिटिल गुरु का शुभारंभ किया है। और फैक्टों को हम डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों बांग्लादेश में ढाका स्थित भारतीय उच्चायोग के इंदिरा गांधी सांस्कृतिक केंद्र ने संस्कृत सिखाने वाले एक ऐप का शुभारंभ किया है और इस ऐप का नाम है लिटिल गुरु। दोस्तों ये जो है ये संवादात्मक ऐप संस्कृत सिखाने को आसान और मज़ेदार बनाएगा। ये जो ऐप है ये संस्कृत सीख रहे लोगों और संस्कृत सीखने की इच्छा रखने वाले लोगों को गेम्स, प्रतियोगिता, पुरस्कार जैसे आसान तरीकों से संस्कृत भाषा को सिखाने में मदद करेगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, एडवर्ड हैगर किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? दोस्तों एडवर्ड हैगर जो हैं ये स्लोवाकिया देश के, कहाँ के? स्लोवाकिया देश के न्यू पीएम बन गए हैं। अब दोस्तों बात हुई है स्लोवाकिया देश की, तो जो स्लोवाकिया है ये यूरोप महाद्वीप में स्थित है। यहाँ की कैपिटल क्या है? ब्रे, ब्रेटिस्लावा। यहाँ की करेंसी क्या है? यूरो है। और यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है? तो जोजाना कैपुटोवा यहाँ के प्रेसिडेंट हैं। और न्यू पीएम कौन बन गए हैं? तो एडवर्ड हैगर जो हैं ये स्लोवाकिया देश के न्यू पीएम बन गए हैं। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं, मेरा मेरी सुरक्षा मेरा मास्क अभियान किस राज्य की सरकार ने लॉन्च किया है? मेरी सुरक्षा मेरा मास्क अभियान जो है ये लॉन्च किया है मध्य प्रदेश ने। कोरोना वायरस के संक्रमण की रोकथाम और बचाव के लिए मध्य प्रदेश सरकार ने मेरी सुरक्षा मेरा मास्क अभियान को लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 का आयोजन किस राज्य में किया गया? दोस्तों खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 का आयोजन जो है ये किया गया है हरियाणा राज्य में। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखो दोस्तों, खेलो इंडिया यूथ गेम जो है इसका पहला संस्करण कब हुआ था? 2018 में, और कहां पर हुआ था? न्यू दिल्ली में। दूसरा संस्करण 2019 में हुआ था और महाराष्ट्र के पुणे में हुआ था। तीसरा संस्करण 2020 के अंदर हुआ और गुवाहाटी असम में हुआ। और चौथा संस्करण 2021 में हुआ है और पंचकुला हरियाणा के अंदर इसका आयोजन किया गया। ठीक है, तो ये चारों संस्करण आपको याद रखना है खेलो इंडिया यूथ गेम के। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, किस राज्य की सरकार ने किफायती रेंटल आवास एवं कॉम्प्लेक्स योजना को शुरू किया है? दोस्तों किफायती रेंटल आवास एवं कॉम्प्लेक्स योजना ये किस राज्य सरकार ने लॉन्च की है? उत्तर प्रदेश ने। डी ऑप्शन सही हो जाएगा, उत्तर प्रदेश। राजधानी क्या है? लखनऊ। ठीक है, और लखनऊ को नवाबों का शहर कहा जाता है। यहाँ के सीएम कौन है? योगी आदित्यनाथ जी हैं। और यहाँ की प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर कौन है? तो आनंदीबेन पटेल हैं। नेक्स्ट वन की हम बात करेंगे दोस्तों, भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? दोस्तों भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया जाएगा तेलंगाना के अंदर। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और तेलंगाना के रामागुंडम में, कहां पर? तेलंगाना के रामागुंडम में इसको स्थापित किया जाएगा। ठीक है, और ये भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र है। तो इसकी कैपेसिटी कितनी होगी? तो इसकी कैपेसिटी जो है ये होगी 100 मेगावाट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांत्रे अग्रोसेना 2021 बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास किन देशों की सेना के बीच में शुरू किया गया? तो देखो दोस्तों, सांत्रे अग्रोसेना 2021 जो बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास है इसका आयोजन हुआ है भारत, भूटान, श्रीलंका, बांग्लादेश, इन सभी देश की सेनाओं के बीच में। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा और प्रयुक्त सभी देशों की सेनाओं के बीच में। और डिटेल को हम डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों बांग्लादेश के राष्ट्रपति बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान की जन्म शताब्दी के उपलक्ष्य में सांत्रे अग्रोसेना 2021 अभ्यास का आयोजन किया गया। आयोजन कहां पर किया गया? बांग्लादेश के अंदर। उद्देश्य क्या है? तो चारों देशों की सेनाओं के बीच रिश्तों को और अधिक मजबूत करना और सैन्य शक्ति का प्रदर्शन करना, आतंकवाद को खत्म करना ताकि किसी भी हमले और युद्ध जैसी स्थिति से निपटा जा सके। दोस्तों सांत्रे अग्रोसेना 2021 की थीम क्या थी? तो शांति अभियानों को मजबूत करना। ठीक है, शांति अभियानों को मजबूत करना सांत्रे अग्रोसेना 2021 की थीम थी। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस जो है ये 2 अप्रैल को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 2 अप्रैल को ये मनाया जाता है।
और दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस 2021 की थीम क्या थी? थीम एग्जाम में जरूर पूछी जाती है, चाहे कोई भी दिवस हो। दोस्तों थीम थी इसकी दी म्यूजिक ऑफ वर्ल्ड। क्या थी? दी म्यूजिक ऑफ वर्ल्ड इसकी थीम थी। और दोस्तों ये जो दिवस है ये डेनिश लेखक और कवि हंस क्रिश्चियन एंडरसन की जन्म दिवस के उपलक्ष्य पर प्रतिवर्ष मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य क्या है? तो बच्चों को किताबों के प्रति प्रेरित करना और किताबों से बच्चों की बढ़ती दूरियों को कम करना इसका उद्देश्य है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, पुरुष मुक्केबाजी विश्व चैंपियनशिप 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? दोस्तों पुरुष मुक्केबाजी विश्व चैंपियनशिप 2023 की मेजबानी जो है ये उज्बेकिस्तान में होगी, ठीक है। और उज्बेकिस्तान की राजधानी क्या है? ताशकंद, ठीक है। तो ताशकंद में इसका आयोजन किया जाएगा। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं, कर्नाटक लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दोस्तों कर्नाटक लोक सेवा आयोग के जो नए अध्यक्ष बन गए हैं उनका नाम है शिव शंकरप्पा एस साहूकार। वी ऑप्शन सही हो जाएगा। कर्नाटक की यहाँ पर बात हुई है तो कर्नाटक की राजधानी क्या है? बेंगलुरु है। यहाँ के सीएम कौन है? तो वी एस येदियुरप्पा हैं। राज्यपाल कौन है? तो वजुभाई वाला जो हैं ये कर्नाटक के राज्यपाल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूपीआई पर एक बिलियन से ज्यादा ट्रांजैक्शन करने वाली पहली कंपनी कौन सी बन गई है? दोस्तों यूपीआई पर एक बिलियन से ज्यादा ट्रांजैक्शन करने वाली पहली कंपनी बन गई है फोन पे। वी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों बेंगलुरु स्थित डिजिटल भुगतान और वित्तीय सेवा कंपनी फोन पे यूपीआई पर एक बिलियन लेन देन को पार करने वाली पहली कंपनी बन गई है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर बात हुई है यूपीआई की, इसका फुल फॉर्म भी पूछा जाता है तो यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस इसका फुल फॉर्म होता है। और बात हुई थी फोन पे की, तो फोन पे की स्थापना 2015 में, हेडक्वार्टर बेंगलुरु में, इसके संस्थापक और वर्तमान सीईओ कौन है? तो समीर निगम है, ठीक है। और इसकी पेरेंट कंपनी कौन सी है? तो फोन पे की जो पेरेंट कंपनी है वो है फ्लिपकार्ट, ठीक है। तो ये भी आपको पता रहना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला चौदह लेन वाला एक्सप्रेस वे कौन सा बन गया है? दोस्तों भारत का पहला चौदह लेन वाला एक्सप्रेस वे बन गया है Delhi Meerut expressway. A option सही हो जाएगा। ये जो फोटो है ये हमारे देश के नए जो राजस्व सचिव बन गए हैं उनका फोटो है, क्वेश्चन नीचे दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश के नए राजस्व सचिव, सचिव कौन बन गए हैं? दोस्तों देश के नए राजस्व सचिव बन गए हैं तरुण बजाज, ठीक है। इनका फोटो हम ऊपर देख चुके हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के वर्तमान गृह मंत्री कौन है? सभी लोग जानते होंगे भारत के वर्तमान में गृह मंत्री हैं अमित शाह, ठीक है। लेकिन अमित शाह से आपको याद रखना है कि अमित शाह को गृह मंत्रालय के अलावा सहकारिता मंत्रालय भी दिया गया है। कौन सा? सहकारिता मंत्रालय इनको दिया गया है, ठीक है दोस्तों। जो सहकारिता मंत्रालय है ये केंद्र सरकार ने इसी साल बनाया है, ठीक है। और पहले सहकारिता मंत्री कौन बने हैं? तो अमित शाह बन गए हैं। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं दोस्तों, भारत के सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री कौन है? भारत के सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री हैं नितिन गडकरी। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नितिन गडकरी से आपको एक फैक्ट फैक्ट याद रखना है कि खादी पेंट का ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया गया है, ठीक है। आपसे पूछा जाएगा कि खादी पेंट का ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया गया है, तो आप कहेंगे नितिन गडकरी को बनाया गया है। और नितिन गडकरी जो हैं ये वर्तमान में सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, मशहूर उर्दू शायर राहत इंदौरी का जन्म किस राज्य में हुआ था? दोस्तों जो राहत इंदौरी हैं ये कौन है? ये मशहूर उर्दू शायर हैं और इनका जन्म जो है ये मध्य प्रदेश में हुआ हुआ था। कहाँ पर? मध्य प्रदेश में हुआ था। और दोस्तों मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी इंदौर में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। और अगस्त 2020 में 70 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। तो इनकी रचनाएं पूछी जा सकती हैं, नाराज, चांद पागल है, दो कदम और सही मेरे बाद, ये इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर में कट कॉपी पेस्ट कमांड का पता लगाने वाले कंप्यूटर वैज्ञानिक का हाल ही में निधन हो गया है, उनका नाम क्या था? दोस्तों कंप्यूटर में कट कॉपी पेस्ट, ठीक है, कंट्रोल प्लस एक्स होता है कट, कंट्रोल प्लस सी होता है कॉपी, कंट्रोल प्लस वी होता है पेस्ट। इन तीनों कमांड का पता किसने लगाया था? तो लैरी टेस्लर ने लगाया था, ठीक है। और कब लगाया था? तो 1960 में लगाया था, ठीक है। और हाल ही में चौहत्तर वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया है। ये स्टैटिक जीके में, Computer Gk में क्वेश्चन पूछा जाता है कि कट कॉपी पेस्ट कमांड के पता लगाने वाले कंप्यूटर वैज्ञानिक कौन है, ठीक है। तो कौन है? लैरी टेस्लर थे। अब इनका हाल ही में निधन हो गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, ग्रैमी अवार्ड 2021 में बेस्ट परफॉर्मेंस अवार्ड किसे दिया गया? दोस्तों ग्रैमी अवार्ड 2021 में जो बेस्ट परफॉर्मेंस का अवार्ड है ये दिया गया है बियॉन्से को। किसको? बियॉन्से को दिया गया है। और दोस्तों जो बियॉन्से हैं ये कौन है? ये अमेरिकी गायिका हैं, ठीक है। और बियॉन्से दोस्तों एक अमेरिकी गायिका हैं। ये अभी तक 28 बार, कितनी बार? 28 बार ग्रैमी अवार्ड जीत चुकी हैं। और दोस्तों इसके साथ ये सबसे ज़्यादा ग्रैमी अवार्ड जीतने वाली पहली महिला गायिका बन चुकी हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नए सलाहकार कौन बने हैं? दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जो न्यू एडवाइजर हैं वो अमित खरे बन गए हैं, ठीक है। कौन बन गए हैं? अमित खरे बन गए हैं। शिक्षा तथा सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के पूर्व सचिव हैं अमित खरे और इनको नरेंद्र मोदी जी का नया सलाहकार नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्यभट्ट पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया? दोस्तों आर्यभट्ट पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है डॉक्टर जी सतीश रेड्डी को। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों, डीआरडीओ के चेयरमैन हैं डॉक्टर जी सतीश रेड्डी और इनको भारत में अंतरिक्ष यात्रियों के प्रचार में उनके उत्कृष्ट आजीवन योगदान के लिए astronautical society of India, short में कहते हैं एएसआई, तो एएसआई के द्वारा प्रतिष्ठित आर्यभट्ट पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुसूचित जनजाति राष्ट्रीय आयोग के नए अध्यक्ष कौन बन गए हैं? दोस्तों अनुसूचित जनजाति राष्ट्रीय आयोग के जो नए अध्यक्ष हैं वो बन गए हैं हर्ष चौहान। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों, जो हर्ष चौहान हैं इनको कब अपॉइंट किया गया था? तो फरवरी 2021 को अपॉइंट किया गया था। और दोस्तों इन्होंने किसको रिप्लेस किया है? तो इन्होंने नंद कुमार साई को रिप्लेस किया है। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं इसी क्रम में, राष्ट्रीय महिला आयोग की फिर से अध्यक्ष कौन बन गई हैं? दोस्तों राष्ट्रीय महिला आयोग की फिर से अध्यक्ष बन गई हैं रेखा शर्मा और इनका जो कार्यकाल है ये तीन साल के लिए बढ़ा दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के नए अध्यक्ष कौन बन गए हैं? दोस्तों राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग या फिर इसको हम शॉर्ट में क्या कहते हैं, एनसीएम कहते हैं। और इसके जो न्यू चेयरमैन हैं वो बन गए हैं सरदार इकबाल सिंह लालपुरा। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। डिटेल को हम कवर कर लेते हैं। तो दोस्तों सितंबर 2021 को, कब? सितंबर 2021 को सरदार इकबाल सिंह लालपुरा ने राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के नए अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण किया है। और इन्होंने किसको रिप्लेस किया है? तो सैयद गयूर उल हसन रिजवी को रिप्लेस किया है। एनसीएम फुल फॉर्म क्या होता है? तो national commission for minority, Hindi में इसको राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग कहते हैं। यह एक संवैधानिक निकाय है। इसकी स्थापना केंद्र सरकार द्वारा राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के तहत की गई थी। दोस्तों अल्पसंख्यक समुदायों में छह धार्मिक समुदाय आते हैं। छह कौन कौन से? एक मुस्लिम, ईसाई, सिख, बौद्ध, पारसी और जैन, ठीक है। और दोस्तों 2011 की जनगणना के अनुसार देश की जनसंख्या में इन छह धार्मिक अल्पसंख्यक समुदायों का प्रतिशत कितना है? तो उन्नीस दशमलव तीन शून्य इसका प्रतिशत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरिक्ष में चलने वाली पहली चीनी महिला अंतरिक्ष यात्री कौन बनी है? दोस्तों अंतरिक्ष में चलने वाली पहली चीनी महिला अंतरिक्ष यात्री बन गई वांग यपिंग। ए ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी कि स्पेस वॉक करने वाली पहली चीनी महिला कौन बनी है? वांग यपिंग बन गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहाँ की सरकार ने एंटी ओपन बर्निंग कैंपेन को शुरू किया है? दोस्तों एंटी ओपन बर्निंग कैंपेन शुरू किया है दिल्ली की सरकार ने, ठीक है। और वायु प्रदूषण की घटनाओं को रोकने के लिए एंटी ओपन बर्निंग कैंपेन शुरू किया है दिल्ली की सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नासा और यूएस जियोलॉजिकल सर्वे द्वारा वर्ष 2021 में लॉन्च पृथ्वी अवलोकन ग्रह का नाम क्या है?
तो देखिए दोस्तों, नासा और यूएस जियोलॉजिकल सर्वे के द्वारा पृथ्वी अवलोकन उपग्रह लॉन्च किया गया है कब? 2021 में। इस उपग्रह का नाम क्या है? इस उपग्रह का नाम है लैंडसैट 9, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की तजामुल इस्लाम ने किस चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है? दोस्तों भारत की तजामुल इस्लाम जो हैं इन्होंने विश्व किक बॉक्सिंग चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। डिटेल को हम देख लेते हैं। दोस्तों भारत की 13 वर्षीय खिलाड़ी तजामुल इस्लाम ने काहिरा मिस्र में आयोजित विश्व किक बॉक्सिंग चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है। दोस्तों फाइनल मुकाबले में तजामुल ने अर्जेंटीना की ललीना को पटकनी दी है। और दोस्तों जो तजामुल इस्लाम है ये उत्तरी कश्मीर के बांदीपोरा जिले से बिलोंग करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदिवासी गौरव दिवस महासम्मेलन का आयोजन कहां पर किया गया? दोस्तों आदिवासी गौरव दिवस महासम्मेलन का आयोजन जो है ये मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में किया गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और देखो दोस्तों इसका आयोजन कब किया गया? तो 15 नवंबर 2021 को इसका आयोजन किया गया। और देखो दोस्तों आदिवासी गौरव दिवस महासम्मेलन जो है ये बिरसा मुंडा, ठीक है, ये बिरसा मुंडा की जयंती के उपलक्ष्य में इसका आयोजन किया गया। और देखो दोस्तों प्रधानमंत्री मोदी ने इस महासम्मेलन को संबोधित किया। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए चैलेंजिंग क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। 5 अंतरराष्ट्रीय एयरपोर्ट वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया है? ठीक है, इन चार ऑप्शन में से आपको सही ऑप्शन जो है ये कमेंट करके बताना है। तो thank you दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा ईमानदारी से हमें कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। जो न्यू स्टूडेंट हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा लें ताकि जब भी मैं कोई नया और लेटेस्ट वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके, आप हमारा वीडियो सबसे पहले वॉच कर सकें। और दोस्तों इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियो देखने के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट को विजिट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट की लिंक आपको यहाँ पर आई बटन में मिलेगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, या फिर दोस्तों अभी आपको स्क्रीन पर तीन महत्वपूर्ण वीडियो देख रहे होंगे, इन वीडियोज़ को ज़रूर देख लें। Thank you दोस्तों, राम राम, दुआ सलाम। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।